सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी की सजा पर रोक लगा दी है। सबसे बड़ा फैसला, और बीजेपी के लिए मानो पहाड़ टूट पड़ा हो। राहुल गांधी की सजा के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है और अब कोई अड़चन नहीं बची है। राहुल गांधी फिर से योग्य सांसद होने जा रहे हैं। अभी तक राहुल गांधी जो अयोग्य सांसद घोषित कर दिए गए थे, राहुल गांधी को योग्य सांसद बनने में अब कोई रास्ता, अब कोई अड़चन जो है वो बचा नहीं है और राहुल गांधी को यहां पर बहुत बड़ी जीत, कांग्रेस पार्टी के लिए आज बहुत बड़ा दिन है, कांग्रेस पार्टी के लिए आज बहुत बड़ी जीत है और कांग्रेस कह रही है सत्यमेव जयते, ये नफरत के खिलाफ मोहब्बत की जीत है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, तसल्ली से बैठ जाइए, मैं आपको सुनाता हूं, एक एक शब्द सुनने लायक है। सुप्रीम कोर्ट में जो बहस हुई है उसमें एक एक शब्द सुनने लायक है और सीधे तौर पर सजा पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत दी है कि आगे से आप जब भाषण दें तो उसमें सावधानी रखेंगे, ये उम्मीद रखते हैं। और उसके बाद में ये वीडियो जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है। ये वीडियो जब राहुल गांधी ने कहा था अपनी सदस्यता जाने के बाद, राहुल ने कहा था कि मोदी डर गए हैं मेरा अगले भाषण से, क्योंकि उन्होंने एक भाषण दिया था जिसमें मोदी अडानी का नाम था और यह भाषण फिर से वायरल हो रहा है। इसमें राहुल गांधी कह रहे हैं कि मेरी अगली स्पीच से मोदी डर गए हैं। तो अब सीधे तौर पर जो सुबह सुबह मैंने आपको खबर दिखाई थी आज कि राहुल गांधी नरेंद्र मोदी के सामने देश की संसद के अंदर होंगे और अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होगी। अधीर रंजन चौधरी जो कि कांग्रेस के नेता है, उनका बयान सामने आ गया है। उन्होंने कह दिया है कि मैं आज ही लोकसभा को चिट्ठी लिखूंगा और सुबह-सुबह जैसे ही सोमवार को लोकसभा खुलती है हमारी तरफ से अपील रहेगी कि राहुल गांधी की सदस्यता को बहाल किया जाए। तो बहुत बड़ी खबर कांग्रेस के लिहाज से एक बंपर जीत हुई है और बीजेपी के लिए मानो पहाड़ टूट पड़ा है, संकटों का पहाड़ टूट पड़ा है। कैसे डिफेंड करेंगे इसको, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने दो टूक जवाब दे दिया है कि राहुल गांधी को दो साल की सजा बनती ही नहीं है और आपकी मंशा जो है वो गलत थी। बहुत कुछ कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, एक एक करके मैं आपको सुनाऊंगा। लेकिन सबसे बड़ी चीज, जिन तीन लाइनों का देश को इंतजार था, कांग्रेस पार्टी के वर्करों को इंतजार था कि सुप्रीम कोर्ट आखिरकार क्या कहता है, और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि सजा पर हम रोक लगा रहे हैं, सजा पर रोक लगा रहे हैं और उनकी सदस्यता बहाल होगी। अब इसमें कोई दो राय नहीं है। यानी 2024 के चुनाव में बीजेपी ने, नरेंद्र मोदी ने एक ऐसी गलती कर दी, बैठे बैठाए गलती कर दी। राहुल गांधी का कद उन्होंने कितना बड़ा खुद से कर दिया है। एक तो भारत जोड़ो यात्रा, उसके बाद में एक केस जो है जिसमें आनंद फानन में कार्रवाई हुई, अधिकतम सजा दी गई, मैक्सिमम सजा दी गई, सुप्रीम कोर्ट तक राहुल गांधी को आना पड़ा और वहाँ पर जो है वो राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट में राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है, जो लाइव अपडेट इस वक्त में आ रही है, वही मैं आपको सुनाता हूँ। बगैर वक्त खराब किए हुए आपको ये जो है सुननी चाहिए कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट में आज क्या क्या हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने आज मोदी सरनेम केस में दो साल की राहुल गांधी की जो सजा थी उसके ऊपर रोक लगा दी है। कोर्ट ने कहा है कि हम उम्मीद कर रहे हैं कि आगे से आप जब भी भाषण देंगे तो थोड़ा एहतियात रखेंगे। इसके आगे सुप्रीम कोर्ट में जो है वो कहा गया है, इससे पहले जो पूर्णेश मोदी हैं, ये पूर्णेश मोदी पूर्णेश मोदी की तरफ से इनके वकील महेश जेठमलानी, राम जेठमलानी के जो लड़के हैं, उनकी तरफ से जो है वो आ, सवाल किया गया था कि अधिकतम सजा जो है वो क्यों दी गई है। इनके वकील को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सवाल किया गया और ऐसे में राहुल डिस्क्वालीफाई नहीं होते हैं अगर एक महीने, एक साल ग्यारह महीने की सजा दे दी जाए। देखिए ये सवाल जो है वो इनके वकील से पूछा, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आप दो साल की सजा जो है वो दी गई है और दो साल की सजा ना दे करके अगर इनको एक साल ग्यारह महीने की भी सजा हो जाती तो डिस्क्वालीफाई होने से बच जाते। मतलब मनसा के ऊपर सवाल खड़े कर दिए हैं कि आपकी मनसा यह है कि राहुल गांधी को संसद से बाहर किया जाए, राहुल गांधी को 2024 के लोकसभा चुनाव से बाहर किया जाए, क्योंकि अगर दो साल की सजा होती है, राहुल गांधी डिस्क्वालीफाई होते हैं तो ना तो वो संसद का हिस्सा रहेंगे, सांसद रहेंगे, और ना ही राहुल गांधी जो है वो 2024 का और 2029 का चुनाव लड़ सकते थे। तो ऐसे में ये जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया है। अब आगे देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान टिप्पणी की थी कि सजा की वजह भी बतानी चाहिए थी, लेकिन ऑर्डर में इस पर कुछ नहीं लिखा है। उसमें न केवल राहुल गांधी के राजनीतिक जीवन जारी रखने पर फर्क पड़ा है, बल्कि लोगों पर भी फर्क पड़ा है जिन्हों जिनको चुना गया है। सुप्रीम कोर्ट में तीन घंटे की बहस चली है, तीन घंटे तक जो है वो माथापच्ची होती रही है राम जेठमलानी और अभिषेक मनु सिंघवी के बीच में। राम जेठमलानी के, माफ कीजिए, राम जेठमलानी के लड़के हैं महेश जेठमलानी। महेश जेठमलानी जो है मोदी की तरफ से वकील थे और अभिषेक मनु सिंघवी वो राहुल गांधी की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से वकील थे। दोनों के बीच में और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है, पूरे तीन घंटे तक बहस चलती रही और सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि जो ऑर्डर है हाईकोर्ट का जिसमें सजा पर रोक लगाने को जो है वो दरकिनार किया गया था हाईकोर्ट ने, गुजरात हाईकोर्ट ने, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब सजा पर रोक नहीं लगाई गई वहाँ पर, तो उसमें जो है वो ऑर्डर के अंदर कुछ नहीं लिखा है। और ये राहुल गांधी के ऊपर जो है वो प्रहार नहीं है, राहुल गांधी की केवल जो है बात नहीं है, बल्कि ये उन लोगों का भी अधिकार है जिन लोगों ने राहुल गांधी को चुन करके संसद के अंदर भेजा था। ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है कहा गया है।
और इस सुनवाई के अंदर जो है बी आर गवई साहब, जस्टिस बी आर गवई साहब, पी एस नरसिम्हा और संजय कुमार की बेंच थी। राहुल की तरफ से मनु सिंघवी और पूर्णेश मोदी की तरफ से महेश जेठमलानी ने दलीलें दी। गुजरात की सेशन कोर्ट ने 23 मार्च को राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई थी, आपको याद होगा। और उसके बाद में 7 जुलाई को गुजरात हाई कोर्ट ने, ये तारीखें बड़ी इंपॉर्टेंट है, तारीख आप देख लीजिए, ये जो है तारीख, पहली तारीख, जो सबसे पहली तारीख तेईस मार्च, तेईस मार्च को राहुल गांधी को जो है वो सजा जो है सुनाई गई थी 23 मार्च को। और उसके बाद में 23 मार्च के बाद में सात, सात जो है वो जुलाई को, सात जुलाई को आखिरी हाई कोर्ट की तरफ से इस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। उसके बाद में 15 जुलाई को, 15 जुलाई को राहुल गांधी जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे। और आज जो है वो 4 अगस्त का दिन है और 4 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में राहुल गांधी की सजा के ऊपर रोक लगा दी है। अब कोर्ट रूम से कुछ लाइव जो है वो अपडेट मैं आपको बताता हूं। राहुल गांधी के वकील अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से कहा गया कि मानहानि के केस के चलते राहुल को 8 साल के लिए चुप करा दिया गया। लोकतंत्र में मतभेद होते हैं, हिंदी में बोले तो शालीन भाषा कहते हैं कि मैं समझता हूं कि मुझे नहीं लगता है कि राहुल की नीयत किसी भी मोदी सरनेम वाले लोगों को नीचा दिखाने की थी। नैतिक पतन की बात आ रही है, ऐसा कोई साक्ष्य नहीं है कि यह गंभीर अपराध है। जमानत दिए जाने वाला केस है, ऐसा मामला कैसे बना, कैसे जिसमें नैतिक पतन हो। राहुल गांधी के वकील की तरफ से कहा गया कि यह कोई गंभीर अपराधी नहीं है, राहुल गांधी के लिए कहा गया। भाजपा के कार्यकर्ताओं ने ना जाने कितने केस दर्ज करवाए हैं, लेकिन एक के अलावा किसी भी केस में सजा नहीं हुई है। मोदी कम्युनिटी में जो भी लोग राहुल गांधी के बयान से खफा हैं, उन्हें सिर्फ, उनमें सिर्फ और सिर्फ भाजपा के नेता और कार्यकर्ता हैं। इसके खिलाफ आरोप ही नहीं, यह एक गंभीर मसला है क्योंकि एक आदमी डिस्क्वालिफिकेशन झेल रहा है। तो बहुत लंबा जो है इसमें तीन घंटे की बहस का जो है डिटेल है, मैं आपको धीरे धीरे बताता हूं। राहुल गांधी की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि जितने भी केस राहुल गांधी के ऊपर हैं वो सारे भाजपा के नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने, समर्थकों ने करवाए हैं और एक आदमी है जो डिस्क्वालिफिकेशन झेल रहा है। मोदी सरनेम को लेकर के जो बात है, तो कहीं से भी मोदी, जो सारे के सारे मोदी हैं, उनको चोट पहुंचाने की, उनको अपमानित करने की कोई मंशा नहीं थी, यह अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से कहा गया है। आगे कहा है उन्होंने कि मेरी दलील खत्म होने के बावजूद अदालत ने छियासठ दिनों तक फैसला रिजर्व रखा। मैंने मई में दलीलें खत्म की थी, फैसला जुलाई में आया। अभी तक केरल की सीट के लिए भी इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। उन्हें लगता होगा कि जीत के चांस काफी कम हैं।
इस मामले को राजनीतिक मत बनाइए, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया। जैसे ही जो है वो पहले तो राहुल गांधी के वकील की तरफ से जो टेक्निकल जो चीजें हैं वो रखी गई, फिर उसके बाद में जो राजनीतिक पहलू है वो रखा गया। और राहुल गांधी की तरफ से जो अभिषेक मनु सिंघवी थे उन्होंने कहा कि केरल की जो सीट है, वायनाड की सीट जहां से राहुल गांधी चुन करके आते हैं, वहां पर इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन भी डिक्लेयर नहीं किए क्योंकि उनको लगता है कि जीत नहीं पाएंगे। तो इस पर जो है थोड़ा सुप्रीम कोर्ट नाराज हो गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप अपनी बहस को राजनीतिक मत बनाइए, इसको राज्यसभा के लिए बचा करके रखिए। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीतिक मत बनाइए। अभिषेक मनु सिंघवी जी और जेठमलानी जी दोनों को हिदायत दी और कहा कि आप ये सारी चीजें राज्यसभा के लिए बचा करके रखिए। राहुल के वकील की तरफ से कहा गया कि इस इवेंट का कोई भी एविडेंस नहीं है। शिकायतकर्ता को व्हाट्सएप पर एक न्यूज़पेपर की कटिंग मिली और उसने शिकायत कर दी। उसने नहीं बताया कि उसे यह कटिंग कैसे मिली, किसने भेजी, वास्तव में क्या हुआ। यह एविडेंस एक्ट के तहत साबित ही नहीं हुआ। इसी बीच शिकायतकर्ता हाईकोर्ट जाता है और ट्रायल पर सटे मिल जाता है ताकि वो और साक्ष्य जुटा जुटा सके और एक महीने बाद में सजा दे दी गई। तो देखिए, मैंने कहा था आपको बहुत पहले भी कि सारी चीजें लिखी जा रही हैं और सुप्रीम कोर्ट में बताई जाएंगी। आज वही सारी बातें कही। अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि ये जो है, ये यहां पर पूर्णेश मोदी, तो पूर्णेश मोदी तो उस कार्यक्रम के अंदर थे भी नहीं जहां पर राहुल ने भाषण दिया। राहुल का भाषण की कटिंग जो है वो अखबार में जो हेडलाइन छपी वो इनको मिलती है और उसको लेकर के ही फिर ये जो है वो शिकायत दर्ज करवा देते हैं। फिर उसके बाद में अपने ही मामले में खुद ही स्टे ले लेकर के अपने ही मामले को रुकवा देते हैं और उसके बाद में फिर स्टे लेकर के फिर जो है वो स्टे को हटवाते हैं और एक महीने के अंदर अंदर राहुल गांधी को सजा हो जाती है। इस बात को कहा है। आगे अब पूर्णेश मोदी की तरफ से क्या कहा गया है, उनके वकील की तरफ से क्या कहा गया, सुनिए। महेश जेठमलानी ने कहा कि राहुल गांधी ने क्या कहा था। अच्छा, एक छोटा सा सवाल है, इन चोरों का, इन सब चोरों का नाम मोदी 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 कैसे है? ललित मोदी, नीरव मोदी, थोड़ा और ढूंढेंगे तो सारे मोदी निकल आएंगे। <coughs> इसका उनका मकसद मोदी सरनेम वाले हर आदमी को अपमान करना था, इसीलिए क्योंकि यह प्रधानमंत्री के नाम से मिलता हुआ है, यह पुरानी दुर्भावना से प्रेरित था। तो ये जो है वो पूर्णेश मोदी के वकील की तरफ से दलील रखी गई। राहुल गांधी के भाषण की वो लाइन है उसको कोट किया गया। तो राहुल ने तो सवाल पूछा है। पूर्णेश मोदी की तरफ से कहा गया कि पूरी स्पीच 50 मिनट से ज्यादा की थी, सबूतों की भरमार है, इस भाषण की क्लिपिंग्स इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में दर्ज है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कितने राजनेता हैं जो याद रखते हैं कि एक दिन में पंद्रह बीस सभा कही की है तो उनमें क्या क्या कहा है। ये फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो है पलट करके इनके वकील से कहा है कि कितने नेता हैं जिनको यह पता रहता कि पंद्रह पंद्रह बीस बीस सभाएँ वो रोजाना कर रहे हैं तो कहां कहां पर क्या क्या कहा होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि हम जानना चाहते हैं कि जज ने अधिकतम सजा क्यों दी। जज ने एक साल ग्यारह महीने की सजा दी होती तो राहुल गांधी को डिस्क्वालीफाई नहीं किया, कहा, नहीं किया जाता। तो यह बात जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने सीधे तौर पर हाईकोर्ट गुजरात पर, सेशन कोर्ट पर, लोअर कोर्ट पर, इन तीनों पर भी सवाल खड़े कर दिए कि आखिरकार उनके पास में क्या आधार था कि उन्होंने जो दो साल की मैक्सिमम सजा दी तो उसके पास में आधार क्या था। तो यानी अब जो है वो वहां से भी स्पष्टीकरण हो सकता है कि मांगा जाए। यह भी आप देखिए, आगे देखिए, इसमें पूर्णेश मोदी के वकील की तरफ से कहा जाता है कि राहुल गांधी ने जब कहा था कि प्रधानमंत्री पर टॉप कोर्ट में राफेल मामले में आरोप लगा था तो इस बयान पर उन्हें चेतावनी दी गई थी, लेकिन उनके व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये क्या ये बात विचार योग्य नहीं है कि अधिकतम सजा के चलते एक सीट बिना प्रतिनिधि के खाली रह जाएगी। यह सिर्फ एक व्यक्ति के विचार तक सीमित रहने वाला मामला नहीं है, ये उस सीट के वोटरों से के अधिकार से भी जुड़ा हुआ मामला है। जज को बताना चाहिए था कि उन्हें अधिकतम सजा क्यों दी, लेकिन इस पर उन्होंने कुछ नहीं कहा। तो ये जो है सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात के हाई कोर्ट को भी नाप दिया है एक तरह से, और वो कहा है कि जज को बताना चाहिए था कि उन्होंने मैक्सिमम सजा क्यों दी है, लेकिन इस पर उन्होंने कुछ नहीं कहा। और पूर्णेश मोदी के वकील जो है वो एक चला हुआ जो है वो कारतूस लेकर के आए। चला हुआ कारतूस मतलब एक उदाहरण के तौर पे मैं बता रहा हूं कि राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब चौकीदार चोर के नारे को लेकर के सुप्रीम कोर्ट को कोर्ट कर दिया था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट से माफी मांगी थी। तो राहुल गांधी मतलब माफी मांग सकते थे, लेकिन इस मामले में वो माफी नहीं मांग रहे, ये बात जो है कही गई है। अब देखिए इस मामले में पहले कब कब सुनवाई हुई है वो मैं बता रहा हूं आपको। 21 जुलाई को सुनवाई जो हुई है, 15 जुलाई को जब है राहुल गांधी ने याचिका दी थी, 21 जुलाई को पहली सुनवाई हुई उसके बाद में, और जज साहब ने जो है वो उस वक्त में कह दिया था कि मेरे पिता जो है वो, वो कांग्रेस से जुड़े रहे हैं, अगर आपको दिक्कत है तो मैं हट हट सकता हूं। तो ये सारी बातें फिर उसके बाद में महेश जेठमलानी और पूर्णेश मोदी की तरफ से कहा गया कि नहीं साहब, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई आपत्ति नहीं है, अगर आप रहना चाहते हैं तो रह, रह लीजिए, और अगर आप हटना चाहते हैं तो, तो इस तरह से ये पूरी कहानी जो है वो तय हुई है। पूरा जो आज वो हुआ है वो भी तय हुआ। एक बड़ा दिलचस्प पहलू और हुआ है, ये राहुल गांधी के वकील अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से कहा गया है कि ये जो पूर्णेश मोदी है, ये पूर्णेश मोदी नहीं है, इनका सरनेम मोदी नहीं है, इनका सरनेम मोद है, ये मोदी ना होकर के इनका सरनेम जो है वो मोद है, मोद, मोद।
ये सरनेम है इनका। ये जो है वो मोदी नहीं है, ये मोद है। इस बात को सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो राहुल गांधी के वकील अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से कहा गया और कहा गया कि ये तो जबरदस्ती जो है वो राहुल गांधी को टारगेट करने के लिए किया जा रहा है और अगर इस तरह से होगा तो फिर तो कोई भी किसी को भी जो है वो टारगेट करके और उसके खिलाफ जो है वो सौ पचास जो है याचिका दाखिल कर देगा और उसके बाद में शिकायत दर्ज कर दे, एफआईआर कर दे और उसके बाद में सदस्यता चली जाए। तो ये कुल मिलाकर के बीजेपी के लिए जो है वो बहुत बड़ा झटका है। कांग्रेस पार्टी तो आज बल्ले बल्ले है। राहुल गांधी अब से कुछ ही देर बाद में कांग्रेस के मुख्यालय में पहुंचेंगे और जश्न का माहौल है। कुछ देर बाद में तस्वीरें मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। जश्न का माहौल है, जबरदस्त जो है खुशियां मनाई जा रही है, पटाखे चल रहे हैं, बड़े बड़े कांग्रेस के नेता जो है वो कांग्रेस मुख्यालय में पहुंच रहे हैं, ढोल नगाड़े बज रहे हैं। लेकिन झटका किसके लिए है? झटका है सीधे तौर पर बीजेपी के लिए। पूर्णेश मोदी के लिए भी झटका नहीं है। पूर्णेश मोदी का तो नाम ही हुआ है। पूर्णेश मोदी को आज से जो है वो चार पांच महीने पहले कौन जानता था? मैं भी नहीं जानता था, कोई नहीं जानता था शायद देश के अंदर। बड़े बड़े जो है गुजरात के नेता तक नहीं जानते होंगे शायद कि कौन कौन पूर्णेश मोदी है, और गुजरात के लोग भी शायद नहीं जानते होंगे। लेकिन जो झटका लगा है वो असली झटका मोदी साहब को लगा है, झटका बीजेपी को लगा है, झटका 2024 के चुनाव का लगा। अब कांग्रेस का जो कार्यकर्ता है, कांग्रेस पार्टी है, वो जबरदस्त जोश के साथ में लबरेज होकर के निकलेगी। लेकिन अब सवाल यह भी है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हवा हवा के अंदर जो है कांग्रेस पार्टी जो है उड़ जाए और फिर जमीन पर काम ना हो, क्योंकि अभी भी मोदी की सरकार की जो जड़ें हैं वो गहराई तक है। अगर कांग्रेस को, मोदी सरकार को उखाड़ना है तो लोगों के बीच में रह करके, लोगों के साथ में खड़े होकर के नीचे तक जो है वो काम करना पड़ेगा, तब जाकर के मुमकिन हो पाएगा। अगर कांग्रेस के कार्यकर्ता आज जो है वो हवा में फूल करके ऊपर निकल जाएं कि नहीं हमारा तो सब कुछ हो गया, अब राहुल गांधी ही सब कुछ है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसा नहीं होने वाला है कि चलो कल ही जो है वो राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे। राहुल गांधी सांसद जो है वो हो जाएंगे, उनकी सदस्यता बहाल हो जाएगी, लेकिन ये श्योरिटी नहीं है, इस बात की गारंटी नहीं है कि राहुल गांधी ने ये यहां पर केस जीत लिया है तो वो प्रधानमंत्री बन गए हैं। कांग्रेस को इस बात को समझना चाहिए। अब जो है वो पांच राज्यों में जहां पर चुनाव है तो इसको भुनाना चाहिए, इसको लेकर के जाएं राजस्थान के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर, मध्य प्रदेश में, तेलंगाना में, मिजोरम में, यहां पर लेकर के जाएं और वहां पर जो है इस चीज को फिर जो है वो अपनी जीत के रूप में बदलें, तो तब जाकर के फिर वहां से जो है वो 2024 का बेस जो है वो आधार तैयार होगा। बीजेपी ने बड़ा जो है अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है। क्या जरूरत थी एक केस जो है जिसमें कोई दम नहीं था, कोई मेरिट नहीं थी उस केस के अंदर। कोई भी कानून का जानकार कह सकता था कि इस केस को आप जहां तहां से करके निकाल भी लेंगे। मान लीजिए कि गुजरात के सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट ने कह भी दिया था चलिए ठीक है, लेकिन यह केस सुप्रीम कोर्ट में टिकने वाला नहीं था। इससे फायदा क्या हुआ? केवल नुकसान के अलावा बीजेपी को क्या फायदा हुआ है? सरासर नुकसान ही नुकसान हुआ है। तो खैर लगातार मैंने कहा था, सुबह ही आपसे कहा था और सुबह ही मैंने आपको बताया था, अब बिल्कुल साफ हो गया है। चलते चलते मैं आपको ये जो है वो जो क्लिप है ये आपको सुना देता हूं। राहुल गांधी की आवाज क्या फिर से संसद में गूंजेगी, सुन लीजिए।
Please understand why I have been disqualified. I've been disqualified because the Prime Minister is scared of my next speech. He's scared of the next speech that is going to come on Adani, right? I've seen it in his eyes. So he's terrified of the next speech that is going to come and they don't want that speech to be in Parliament. That's the issue. That is why first the distraction, now the disqualification.
तो ये राहुल गांधी का बयान है, अंग्रेजी में है। राहुल गांधी कह रहे हैं कि इस बात को समझिए कि मुझे डिस्क्वालीफाई क्यों किया गया। मुझे डिस्क्वालीफाई इसलिए किया गया क्योंकि अडानी के ऊपर जो मेरा अगला भाषण होने वाला था, एक भाषण उन्होंने दिया, अगला भाषण जो होने वाला था उससे मोदी डर गए थे कि अगले भाषण में ना जाने क्या कहेगा, और इसीलिए जो है पहले भटकाने की कोशिश की गई और उसके बाद में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो खैर, अब देखना दिलचस्प होगा कि राहुल और मोदी का जो मुकाबला है वो किस तरह से, किस जोश के साथ में अब जो है लोगों को नजर आता है। और अब जो है राहुल गांधी 2014 और 2019 के मुकाबले बहुत ताकतवर अपने आप में हो चुके हैं भारत जोड़ो यात्रा के बाद। और अब ये जो झटका जो पहले राहुल गांधी को दिया गया, अब पलट करके झटका जो है वो राहुल गांधी ने बीजेपी को दे दिया है, मोदी को दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर आप क्या सोचते हैं? राहुल गांधी को लेकर के 2024 के चुनाव पर इसका क्या असर पड़ेगा, कितना फर्क रहेगा? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताइए और इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि लोग इंतजार कर रहे हैं। तो शेयर कीजिए। धन्यवाद।